क्या हाल चाल है बच्चों? Am I audible? Akash Sharma, ठीक है, गिरीश, लवली, सुनाई दे रही है आवाज? तो शुरू करते हैं बच्चा। आज का जो टॉपिक है जॉश सीरीज में डायरेक्शन एंड pythagorastheorem. बहुत सारे क्वेश्चन जो pythagorastheorem आई होप आपने स्कूल डेज में पढ़ी होगी, मैं वापस से उसका छोटा सा ब्रीफ कर दूंगा मैं उसके बारे में। और डायरेक्शन बड़े आसान से क्वेश्चन होते हैं। डायरेक्शन पे जो क्वेश्चन होगा, upsc अगर पूछता है, कई बार पूछे भी, ऐसा नहीं है कि upsc ने कभी क्वेश्चन नहीं पूछे, तो हम इजीली उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो आ, कैसे डायरेक्शन के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कैसे pythagorastheorem पे बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, वो आज की क्लास में हम जान लेंगे। एंड आई होप कल वाला टॉपिक आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे बारे में आप जानते ही हैं, नाम है naveentanwar बच्चा। पिछले चार पाँच सालों से ऑनलाइन आप मुझे देख रहे हो, ये सब मेरी खूबियां हैं। और ये जो दो किताबें हैं, एक हमारी कॉम्प्रिहेंशन के ऊपर है, ये आप सभी के रूम में होनी ज़रूरी है ये किताब, और 2014 से 23 तक के सारे कॉम्प्रिहेंशन का कंपाइलेशन है। और ये एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी और ज्योग्राफी के करंट अफेयर है बच्चा। इन दोनों किताबों को आप इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके मंगा सकते हो। नाम, बुक और एड्रेस सलीके से भेजना, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को एड्रेस लिखना नहीं आता, तो मुझे तो बड़ा डाउट है, है ना, कि upsc एग्ज़ाम हॉल में आपका परफॉर्मेंस कैसा होगा। जिन बच्चों को एड्रेस लिखना नहीं आ रहा, तो मुख्य परीक्षा कैसे लिखोगे आप? विचारणीय मुद्दा है, लेकिन चलो उसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलूँगा अभी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, ठीक है, शुरू करें। हाँ, आ जाएगी बच्चा, किताब अभी तक नहीं आई। बहुत सारे बच्चे को एड्रेस ही लिखना नहीं आ रहा, पिन कोड अपने से 50 किलोमीटर दूर का पिन कोड डाल दिया, कैसे आएगा आप तक? चलो, बीच में अभी होली का भी सीज़न था, दो चार दिन वैसे भी लेट हो गया होगा अगर किसी को हो रहा है तो आप घबराना मत। जिसने सही एड्रेस दिया सबके पास किताब जाएगी, जिसने गलत एड्रेस दिया उसको डांट पीट के किताब जाएगी, जाएगी ज़रूर, डोंट वरी। तो Reasoning का आज का जो हमारा टॉपिक है डायरेक्शन। डायरेक्शन की बात करें, एक तो है डायरेक्शन, एक है हमारा pythagorastheorem.
तो ये बी और सी का जो डिस्टेंस है ये कितना है, दिस इज 5 मीटर। यही पढ़ा था ना आपने स्कूल में, तो यही तो है वो। अब इसका इस्तेमाल हम डायरेक्शन के क्वेश्चन को सॉल्व करने में करते हैं बच्चा। कुछ याद आया आपको? कुछ कुछ याद आया होगा। तो हम क्या बोलते हैं, कर्ण पर बना वर्ग आधार पे बने वर्ग और लंब पर बने वर्ग के योगफल के बराबर होता है। ठीक है, चले एक चीज तो याद रहेगी ये। अब, अब सर जी CSAT का पेपर है, इतना स्लोली क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो जिंदगी में कैसे क्वेश्चन सॉल्व होगा। चलो इतना तो हमें पता चल गया कि अगर बेस 3 था और उसके बाद एल्टीट्यूड 4 था तो हाइपोटेन्यूज की क्या निकल के आया, 5 निकल के आया। चलो बस यही हमारे काम का था, यही हमारे काम का था कि बेस, एल्टीट्यूड और हाइपोटेन्यूज। बेस 3 था, एल्टीट्यूड 4 था, तो हाइपोटेन्यूज क्या आ गया, 5 आ गया, ऐसे निकल के आया। तो हम इस तरह से याद कर लेते हैं, हम ऐसे कुछ, अ, 4-5 डिजिट्स के नंबर याद कर लेते हैं कि अगर हमें 3 मिले और 4 मिले तो हमें पता चल जाएगा हाइपोटेन्यूज 5 है, या हाइपोटेन्यूज 5 है, बेस 3 है तो हमें पता चल जाएगा एल्टीट्यूड उसका 4 है। तो इसी तरह के कुछ डिजिट्स को हम दिमाग में सेट कर लेते हैं। ये आप अपनी डायरी में अभी लिख लेना बच्चा, मैं आपको लिखवा लेता हूं। तो 3 4 5 सेम ऐसा आता है, 5 12 और 13, 5 12 13 हो गया, सुना होगा। उसके बाद होगा 8 15 और 17, ये हाँ 8 15 17, फिर आएगा 7 24 25, 7 24 25, और फिर है 20 21 और 29। लो भैया काम हो गया। इसके बाद भी आएंगे बहुत सारे, इसके बाद भी बहुत सारे हैं, लेकिन अपने का काम जितने भी डायरेक्शन वाले क्वेश्चन होंगे, डिस्टेंस वाले क्वेश्चन होंगे, हम मतलब डायरेक्शन बेस्ड डिस्टेंस पूछेगा, हम इस फॉर्मूले से उसको सॉल्व कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल इसको समझने की कोशिश करो बच्चा। upsc बोलता है कि ए और बी के बीच का डिस्टेंस 5 मीटर है और बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है। सुनो क्या बोला, बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है और कितना है, 5 मीटर है। फिर वो बोलता है जो सी है, सी का पोजीशन ए के ईस्ट में है और कितना मीटर है, 12 मीटर है। तो वो पूछेगा बी और सी या सी और बी के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, तो 5 12, 5 12 13, तो वो डिस्टेंस क्या होगी, 13 है, हमें कैलकुलेट करना ही नहीं है।
बोलो, इतना समझ में आया? तो हमें क्या बच्चा, ये बस इस बॉक्स बना लो, इसको ये बॉक्स बना लो ऐसे, और इसको याद कर लो, इसको याद कर लो। बोलो, यहां तक कितने बच्चों को कोई समस्या है? एक और तरीके से समझ लो, अगर मैं कहूं, सुनो, सी का पोजीशन ए के ईस्ट में है, सी ए, ए का ईस्ट, ए का ईस्ट इधर होगा, दिस इज सी, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, 8 मीटर है, ओके। उसके साथ कहता है बी का पोजीशन, बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है, कहीं यहां बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है, डिस्टेंस क्या है ये नहीं बताया, लेकिन बी और सी के बीच का जो डिस्टेंस है वो 17 मीटर है। तो अगर आपसे पूछ ले ए और बी के बीच का डिस्टेंस बताओ, ए और बी के बीच का डिस्टेंस 8 हो गया, 17 हो गया, 8 है, 17 है, 15 होगा भैया। ये लो, कुछ नहीं करना अपने को, ये याद रखना है बस, ठीक है, याद रह जाएगा। बोलो, इसमें किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम आपको याद करने में, समझने में हो तो बताओ। <clears throat> अपने को कोई कैलकुलेशन नहीं करना बच्चा, ये टेबल याद रखनी है, इसमें वैल्यू डालो, आंसर निकल के आ गया, बात ही खत्म। अब लेकिन इसमें दो चार बातें और ऐड कर लेते हैं, आगे की कहानी सुनो। अब सपोज करो ये 3 है, ये 3 है, लेकिन यूपीएससी कह देता है, सुन लो, अभी यूपीएससी कहता है, क्या कहता है यूपीएससी, कुछ भी कह सकता है। लो भैया, यूपीएससी कहता है कि ए और सी के बीच का डिस्टेंस 8 मीटर है और ए और बी के बीच का डिस्टेंस 6 मीटर है, तो बी और सी के बीच का डिस्टेंस क्या होगा? या तो वही ट्रेडिशनल मेथड, 6 का स्क्वायर प्लस 8 का square is equal to C B square, फिर इसका वर्गमूल निकालो। एक तो तरीका ये है, अपने को करना ही नहीं। आप ये देखो, ये 6 क्या है, देखो ऐसा तो कोई 8 दिखा तो इसका मतलब ये नहीं 8 15 17 है बच्चा, लेकिन ये 8 है तो यहां पे 6 है, तो ये वाला तो लग ही नहीं रहा उस पर, समझो। ये 6 है, इस 6 को हम क्या लिख सकते हैं, 3 मल्टीप्लाई बाय 2, ये 8 है, इसको 4 मल्टीप्लाई बाय 2, तो 3 हो गया, 4 हो गया, तो यहां पे क्या आएगा, 5 मल्टीप्लाई बाय 2, 10।
कोई कोई दिक्कत किसी भी तरह की? तो यानी कि जिस तरह से ये चल रहे हैं तीन चार पांच, तो तीन में अगर दो की गुना कर दो, चार में दो की गुना कर दो, पांच में दो की गुना कर दो, तब भी ये बराबर ही होंगे। तीन में तीन की गुना कर दो, चार में तीन की गुना कर दो, पांच में तीन की गुना कर दो, तब भी ये बराबर ही होगा, तब भी सेम, मतलब ये सेम इसी तरीके से ही चलेगा। मतलब जो वैल्यू थ्री फोर फाइव की है ना बच्चा, सेम वैल्यू सिक्स एट टेन की भी सेम वैल्यू होगी, क्योंकि हमने क्या किया, इसमें दो की मल्टीप्लाई कर दी, तीन दूनी छह, चार दूनी आठ, पांच दूनी दस। जो वैल्यू, सुनो बच्चा, यहां पे अब तीन की भी मल्टीप्लाई कर दो, तीन तिया नौ, तीन को चार बारह, तीन पंजे पंद्रह, सब सेम चलेगी, सब में सेम चलेगा, सब में। इधर पांच में भी दो की गुना कर लो, बारह में भी दो की गुना कर दो, तेरह में भी कर दो। तो अपने को ज्यादा बड़े कैलकुलेशन नहीं करने, ये टेबल याद रखनी है। कोई भी डायरेक्शन वाला क्वेश्चन आ गया, बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, डोंट वरी, तो सीधे निकल के आएंगे। बताइए यहां तक कोई समस्या किसी को भी, यहां तक किसी भी तरह की कोई समस्या हो तो बताओ, बोलो। नहीं समझ में आया हो तो मैं वापस से समझा दूंगा, अगर समझ में आ गया तो फिर क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि बाकी चीजें क्वेश्चन से समझ में आएगी बच्चा। ओके ओके, इतना समझ में आया? कुछ और समझा देता हूं अब मैं, समझो। जैसे डायरेक्शन होता है, बहुत सारे बच्चे सोच नहीं पाते, बोलते हैं कि पहले कोई बोलेगा अमित किसी स्थान से दस मीटर उत्तर की ओर चलता है, उसके बाद पांच मीटर पूर्व की ओर चलता है, पांच मीटर पूर्व की ओर चलने के बाद लेफ्ट साइड में टर्न हो जाता है, फिर पंद्रह मीटर चलेगा, फिर पंद्रह मीटर चलने के बाद राइट साइड में टर्न होके दस मीटर चलेगा। तो बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि अपने को करना क्या है। ठीक है, तो इसमें करना क्या है बच्चा, सिंपल सा, जहां से भी वो चल रहा है, जहां से भी वो चल रहा है उसको एक पॉइंट मान लेंगे कि ये इसका ओरिजिन पॉइंट है। अब डायरेक्शन निकालने का आपको पता है डायरेक्शन क्या होता है, ये ईस्ट है, this is west, this is north और दिस इज साउथ। अब नॉर्थ ईस्ट के बीच का डायरेक्शन है नॉर्थ ईस्ट, साउथ और ईस्ट के बीच के डायरेक्शन को बोलेंगे साउथ ईस्ट, साउथ वेस्ट के डायरेक्शन को बोलेंगे साउथ वेस्ट, ये डायरेक्शन की वो दक्षिण पश्चिम की ओर चल रहा है तो इस डायरेक्शन में चलेगा। अगर क्वेश्चन में बोला कि वो उत्तर पश्चिम की दिशा में चलता है तो दिस इज नॉर्थ वेस्ट। बोलो कोई समस्या? तो अगर हमने कहा अमित क्या चल रहा है, अमित किसी स्थान से चल के 5 मीटर नॉर्थ की ओर जा रहा है, 5 मीटर नॉर्थ, तो ये जो भी है नॉर्थ जब भी जाएगा ये गया 5 मीटर नॉर्थ में चला गया। तो अब अमित की पोजीशन हो गई ये। अब कहता है 5 मीटर नॉर्थ चलने के बाद अमित क्या कर रहा है, अमित 10 मीटर साउथ वेस्ट चलता है। 10 मीटर साउथ वेस्ट की डायरेक्शन क्या होगी बच्चा, देखो साउथ वेस्ट की डायरेक्शन ये वाली डायरेक्शन है, 10 मीटर साउथ वेस्ट चला हो। उसके बाद बोला कि ये किसी एक पोजीशन पे चला गया, इस पोजीशन पे पहुँचने के बाद वो 5 मीटर साउथ ईस्ट चलता है। साउथ ईस्ट चलने के लिए उसको किस डायरेक्शन को पकड़ना होगा, इसको, ये 5 मीटर साउथ ईस्ट। तो बस आप ये ध्यान रखना, ये वाला डायरेक्शन को याद रखना कि वो जैसे जैसे बोलता जाए वैसे वैसे हम चलते चले जाएँगे। आ रही है बात समझ में? एक बात तो ये हो गया डायरेक्शन अपने को कैसे पकड़नी है, पकड़नी है। फिर एक चीज और समझो बच्चा, एक तरह के क्वेश्चन आते हैं जिसमें वो लेफ्ट राइट बोलता है। सुनो, मतलब लेफ्ट राइट भी बोलेगा और डायरेक्शन भी बोलेगा। वो बोलेगा अमित का पोजीशन, अमित अभी किसी पॉइंट पे है, यहाँ से वो 10 मीटर नॉर्थ जा रहा है, 10 मीटर गया नॉर्थ, 10 मीटर नॉर्थ चला गया। अब कहते हैं यहाँ पे जाने के बाद वो लेफ्ट साइड टर्न हो गया। अब आप ऐसे आप चलो, आप यहाँ तक गए, अब वो कहता है लेफ्ट साइड टर्न हो गया, तो अब हमारा राइट अमित का राइट, हमारा लेफ्ट अमित का राइट लेफ्ट, तो 5 मीटर लेफ्ट चला, तो लेफ्ट 5 मीटर। तो याद रखना जो वो पर्सन दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, हमें सेम डायरेक्शन में हम भी चल सकते हैं, और उस पर्सन का हमारा राइट उस पर्सन का राइट डायरेक्शन होगा, हमारा लेफ्ट उस पर्सन का लेफ्ट होगा। फिर अगर ये बोलने लगे कि अब ये किसी पॉइंट पर पहुँच गया 5 मीटर चलने के बाद, यहाँ से वो वापस से लेफ्ट टर्न करता है और 10 मीटर चलता है। अब आप भी इसी डायरेक्शन में चले, यहाँ पहुँच गए बच्चा, अब उसने बोला लेफ्ट टर्न करेगा, तो हम ऐसे देख रहे हैं हम भी, तो हमारा लेफ्ट अमित का लेफ्ट और हमारा राइट अमित का राइट। तो अगर उसने बोला 10 मीटर लेफ्ट चलेगा तो दिस इज 10 मीटर, अगर वो राइट बोलता तो इधर चल पड़ता।
इतनी कहानी समझ में आई? बताओ बच्चा, ये कुछ बेसिक चीजें हैं। डायरेक्शन में जो बच्चा पाइथागोरस समझता है, जो ये डायरेक्शन समझता है और ये लेफ्ट राइट वाला उसको कंसेप्ट समझ में आता है। इसके अलावा कुछ नहीं करना। इसके अलावा है सिंपल जोड़ घटा गुना भाग। बोलो बताइए, क्लियर है सभी को? ओके, बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। अब शुरुआत करते हैं बच्चा क्वेश्चंस की। अब क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो वो फिगर याद है, तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, आठ पंद्रह सत्रह, सात चौबीस पच्चीस, बीस इक्कीस उनतीस, वो याद रहेगा? भूले तो नहीं? तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, आठ पंद्रह सत्रह, उसके बाद सात चौबीस पच्चीस और बीस इक्कीस उनतीस। बस ये याद रखना, ये हाइपोटेन्यूज है, ये कर्ण है, बाकी ये बेस और आप उसको अल्टीट्यूड समझ सकते हो। ठीक है, अब पहला क्वेश्चन कहता है, सुन लो बच्चा, कहता है बी कोई पर्सन है, बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है और सी का पोजीशन ए के ईस्ट में है, यानी कि हमें ए को दिमाग में रखना है। बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है, दिस इज ए, बी का पोजीशन कहीं इसके नॉर्थ में है, सी का पोजीशन इसके ईस्ट में है। कहता है ए बी और ए सी फाइव किलोमीटर और ट्वेल्व किलोमीटर है। This is five kilometre and this is twelve kilometre. A C twelve kilometre है। तो पूछता है इस बी का और सी के बीच का डिस्टेंस क्या है। पांच बारह, पांच बारह क्या आएगा? तेरह। कुछ भी नहीं करना अपने को। बोलिए, फॉर एग्जाम्पल इसी क्वेश्चन में आप ये मान के चलते है, इसको टेन लिख देता बच्चा, वो ये टेन किलोमीटर हो जाता, ये वाला ट्वेंटी फोर किलोमीटर हो जाता, तो ये वाला क्या होता फिर? इसने बोला ये अब फाइव ना होके ये तो हो गया टेन। सुनो, यहीं आपकी प्रैक्टिस करा दूंगा मैं।
इसको उसने बोला क्या, इसको बोला उसने 10 किलोमीटर, इसको बोला उसने 24, तो ये वाला क्या होगा बताओ। आंसर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे 24, 25, 26, 28, ए बी सी और डी। बोलिए भाई, फॉर्मूला क्या था हमारे पास? 3 4 5, 5 12 13, ठीक है। अब 5 दूनी 10, यानी कि 5 में 2 की मल्टीप्लाई होगी, ये तो ये वाला तो लग नहीं रहा। 5 दूनी 10, 12 में 2 की मल्टीप्लाई कर दी, 12 दूनी 24, तो यहाँ 13 में भी 2 की मल्टीप्लाई कर दो, 13 दूनी 26, सी आंसर हो जाएगा। रैंकिंग खत्म हो गई भैया, है ना, रैंकिंग खत्म हो गई। अभी सिटिंग अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन खत्म नहीं हुए, याद रखना। सिटिंग अरेंजमेंट डिफरेंट क्वेश्चंस है बच्चा, वो रैंकिंग वाला डिफरेंट है, सिटिंग अरेंजमेंट वाला भी डिफरेंट टॉपिक होगा, डोंट वरी, हैव पेशेंस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आया आपके सामने, ये अब आप क्वेश्चन पढ़ो और इसका जवाब दीजिए। बच्चे ये धीरे धीरे कॉम्प्लिकेटेड होगा बच्चा। पहला क्वेश्चन मैं आपको सुनो, देखो एक चीज बताते हैं हमें आपको, 2 मिनट का टाइम दो मुझे। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि हम सीधा ही वो ही क्वेश्चन बता दूँ जो upsc पूछेगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा। जो क्वेश्चन 2023 में आए, हो सकता है 24 में बिल्कुल डिफरेंट आएगा। आपको कंसेप्ट को पकड़ के रखना है बच्चा। और कंसेप्ट बिल्डिंग का मैथ्स में और Reasoning में क्या होता है, आपको लगता है सबसे ज्यादा टफ क्वेश्चन को solve करना सीख जाऊँ, ठीक है, वो अच्छी अप्रोच है। बेसिक्स से एक बार आगे तो बढ़ो। आज की क्लास में तीनों लेवल के क्वेश्चन मिलेंगे आपको, इजी लेवल मिलेगा, मॉडरेट लेवल मिलेगा और उसके बाद आपको टफ लेवल का क्वेश्चन सब मिलेंगे। पेशेंस रखना, इतना पेशेंस नहीं है तो फिर तकलीफ होगी आपको। वापस से करो इसको।
ठीक है, अब सीधा आ गया बच्चा, बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में है, ए सी के पूर्व में है। चलो बी ए के नॉर्थ में है, सी ए के ईस्ट में है। क्या दे रखा है, एक दे रखा है सात, एक दे रखा है चौबीस। सीधा आ गया वो सात चौबीस पच्चीस वाली आ गई हमारी ट्वेंटी फाइव। ये लो, कुछ करना ही नहीं है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखो बच्चा क्या कह रहा है, अगेन बी का पोजीशन ए के नॉर्थ में, सी का ईस्ट में है। ए बी के distance this is forty and this one is forty two. ये क्या होगा? अच्छा देखना, हमारे पास क्या थी, एक बीस, इक्कीस और उनतीस वाली टेबल थी ना, तो ये क्या है, बीस गुना दो चालीस, इक्कीस गुना दो बयालीस आ गया, ठीक है। और बी सी क्या हो जाएगा, fifty eight, this is fifty eight, fifty eight. Next question, question number four.
बच्चा जवाब दे, जवाब देते समय बच्चा सुनो, जवाब देते समय क्वेश्चन को भी लिखो कि फोर का रिप्लाई क्या दे रहे हो, फोर का ए है, बी है, सी है या डी है। अब सुनो, कहता है दो खंबे हैं, एक छह मीटर का खंबा है, ठीक है, दिस इज ऑफ सिक्स मीटर मान लिया। अब कहता है एक ग्यारह मीटर वाला खंबा है, सेम ही प्लेन पे एक ग्यारह मीटर इलेवन मीटर वाला है। यदि दोनों के पैरों के बीच की दूरी बारह मीटर है तो ये एक्स वाई खंबा मान लिया हमने, ये खंबा मान लिया हमने ए बी, बोलते दोनों के पैरों के बीच की है ना, जो डिस्टेंस कितना है ट्वेल्व मीटर है। तो कहता है इन दोनों का ये टॉप है जो है ना, इन इसका और इसके बीच का डिस्टेंस क्या है, ये ये डिस्टेंस क्या है, ये कैसे निकाले सर जी? यहां तो आपका बताया गया फॉर्मूला सेट नहीं लग रहा, सेट लगेगा क्यों नहीं लगेगा बच्चा? देखो ये सिक्स मीटर है, ये इलेवन मीटर है, यहां से सीधा परपेंडिकुलर लाइन खींची हमने, सीधी लाइन खींची, ओके। तो इस ग्यारह में से ये कितना है, इधर सिक्स मीटर है तो ये भी सिक्स मीटर होगा, होगा क्या? दिस इज सिक्स मीटर। बाकी कितना बचा ऊपर, फाइव मीटर, दिस इज फाइव मीटर। यहां पे ये ट्वेल्व है एक्स और ए के बीच का, तो ये वाला डिस्टेंस भी क्या होगा, इसको ओ लिख लेते हैं, दिस डिस्टेंस इज ऑल्सो ट्वेल्व, तो पांच बारह तेरह, लो आ गया फॉर्मूला। टेबल याद कर लो बस बच्चा, फिर से बता रहा हूं, तीन चार पांच, ये टेबल याद करो, पांच बारह तेरह, ओके, आठ पंद्रह सत्रह, सात चौबीस पच्चीस और बीस इक्कीस उनतीस। इससे आगे भी है, उस पे जाने की अपने को जरूरत नहीं है। इसमें जो ये वाला लास्ट वाला वैल्यू है, दिस इज कर्ण, हाइपोटेन्यूज है ये। तो पांच आ गया, पांच था हमारे पास, बारह हमारे पास था, तो तेरह हमारा आंसर निकल के आ गया, कुछ भी नहीं किया हमने। बात आ रही है समझ में? इतना तो बड़ा बेसिक है बच्चा, ये आपको टेबल याद करनी है डायरेक्शन वाले क्वेश्चन में या इस टाइप के क्वेश्चन में, इसका पोजीशन इसके नॉर्थ में, इसके साउथ में, इसके ईस्ट में, दोनों के बीच में इतना डिस्टेंस, ये टेबल ही काम करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर फाइव, देखो कहता है एक नाइन मीटर का, एक नाइन मीटर टॉल पिलर है, एक तो है नाइन मीटर, चलो दूसरा क्या है सिक्सटीन मीटर, तो दोनों का बेस सेम है, दिस इज सिक्सटीन। उनके दोनों के पैरों के बीच की दूरी, पैर तो यही है, पैर के बीच की दूरी कितनी है ये हमारी ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर मीटर है। अब पूछ रहा है इन दोनों के टॉप, इन शीर्ष के बीच की दूरी कितनी, ये कितना है। अगेन बच्चा ये नाइन है, यहां से परपेंडिकुलर डाला आपने, एक लंब डाला एक, ठीक है, तो ये कितना है सोलह, तो यहां पे कितना हो गया नाइन, ऊपर वाला बचा कितना हुआ सोलह में से नौ जाएगा तो ऊपर कितना बचेगा, दिस इज सेवन, और नाइन और सेवन को ऐड करेंगे तो टोटल आ जाएगा सिक्सटीन। ये ट्वेंटी फोर है तो ये वाला डिस्टेंस भी कितना होगा, दिस डिस्टेंस इज ऑल्सो ट्वेंटी फोर। वही टेबल आ गई सात चौबीस पच्चीस, कहां है वो टेबल, सात चौबीस है, तो आंसर क्या आया पच्चीस। कुछ भी नहीं करना, वरना हम पहले क्या करते, सुनो बच्चा, अगर आपको ये वाला तरीका ना पता होता तो आप इसको कैसे करने वाले थे, सुनो आप इसको कैसे करने वाले थे। अब आप इसको मानते x, ठीक है, आप बोलते आप x का square is equal to seven square plus twenty four square. अब इसका जो भी वैल्यू आते उसको जोड़ते और उसका फिर वर्गमूल निकालते, कितना लंबा झमेला था भाई, वो टेंशन ही नहीं पाली अपने, ये पूरा सिस्टम ही छोड़ दिया हमने, नहीं करना भैया, अभी हमारा सेवंथ एट्थ नाइन्थ या बोर्ड के एग्जाम में नहीं है, अपने को ये करना ही नहीं है, अपने को स्मार्ट सॉल्यूशन पे चलना है, smart solutions. Next question number six, <clears throat> थोड़ा स्पीड रखो बच्चों, थोड़ा स्पीड रखो।
क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। कहता है एक पाँच मीटर लंबी सीढ़ी गली के अंदर खड़ी करने पर चार मीटर की ऊंची खिड़की तक जाती है। भाई आपने घर में सीढ़ी लगाई होगी ना, घर में सीढ़ी लगाते होंगे ना, गली में भी कई बार सीढ़ी लगा के, लैडर लगा के आपने जो पेंट करने वाले लोग हैं वो देखे होंगे, मामा बोलती होगी ऊपर कबड़ पे से क्या है ना, एक बार सीढ़ी लगा के सामान उतार दो, ये वही वाला कंसेप्ट है। कहता है एक सीढ़ी है, पाँच मीटर लंबी सीढ़ी है, तो सीढ़ी तो कितनी होगी, पाँच मीटर लंबी है। अब वो कह रहा है ये पाँच मीटर लंबी सीढ़ी है, अब कहता है गली में खड़ी है वो, गली में खड़ी करने पर चार मीटर की ऊंची एक खिड़की तक पहुंचेगी। तो ये पाँच मीटर लंबी एक सीढ़ी है, गली में जैसे ही खड़े करते हैं तो एक यहाँ पे चार मीटर की ऊंचाई तक एक खिड़की है, वहाँ तक पहुँचती है ये। अच्छा, फिर क्या कहता है, यदि यही सीढ़ी पैर हटाए बिना, इसको पैर तो यहीं फिक्स कर दो, इसके पैर तो यहीं फिक्स कर दो। अब कहते हैं इसको आपने ऐसे लगाया ना, अब आपने ये ऐसे, इसने कहा इसका पैर चेंज मत करो और इसको इधर ऐसे करके ले आओ, तो दूसरी ओर लगाई जाती है। अब ये दूसरी ओर गई, दूसरी ओर भी क्या है, सीढ़ी की लंबाई तो सेम ही रहेगी ना बच्चा, ये सीढ़ी की लंबाई थोड़ी ना चेंज होने वाली, इधर भी पाँच थी तो इधर भी पाँच है। अब ये कह रहा है इस साइड गई है ये, इस साइड गई है ये तीन मीटर की ऊंचाई तक, यहाँ पे गई है तीन मीटर की ऊंचाई तक। ओके, ये आपकी सीढ़ी का बेस है। कहता है तो इस गली की चौड़ाई कितनी है, ये वाली जो एंटायर गली तो क्या होगी, ये वाली एंटायर आपकी गली है, ये गली है आपकी या स्ट्रीट है जो भी बोलो आप, इसकी चौड़ाई पूछ रहा है। तो अपने को क्या निकालना है, अपने को ये पता चल जाए और ये पता चल जाए, तो सीधा सा फॉर्मूला है बच्चा, इसमें तो कुछ भी नहीं है। तीन चार पाँच इधर आएगा ना, तीन चार पाँच, और यहाँ पे तीन दिया गया है, पाँच है तो ये आ गया चार, तो तीन और चार को ऐड कर दो, तो चौड़ाई कितनी हो गई, थ्री प्लस फोर सेवन। क्या दिक्कत था इसमें? ट्रेडिशनल मेथड से आप कैसे करते, वही निकालते पाँच का स्क्वायर is equal to three का स्क्वायर। ट्रेडिशनल मेथड क्या करते, फाइव का स्क्वायर is equal to three का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर, है ना, ये पच्चीस हो जाता, ये नौ हो जाता, इसको फिर एक्स स्क्वायर करते, फिर एक स्टेप लेके आते, x square is equal to पच्चीस में से नौ गए सोलह, फिर एक्स को इसको करते सिक्सटीन, इसके दो हिस्से करते चार आता निकल के। इतना क्यों झमेला करना है भाई, नहीं जाना इधर। इसी से बचाने के लिए मैंने आपको ये दिया है। अभी आ गई कहानी समझ में, ये क्या है, ये पूरा टेबल क्या है, आपके इस पूरे कैलकुलेशन से अपने को बचना है, अपने को इस कैलकुलेशन के चक्कर में नहीं जाना। अभी वो बचपन का खेल था, खेल लिया आपने।
चले नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवंथ। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताइए बच्चा। ये बोल रहा है थर्टी फोर मीटर लंबी एक सीढ़ी है गली में खड़ी करने पर, है ना, थर्टी फोर मीटर की है बच्चा, थर्टी फोर मीटर लंबी सीढ़ी है, गली में खड़े किए तो एक साइड गई वो तीस मीटर की हाइट तक। चलो भाई, यदि सीढ़ी का पैर चेंज नहीं करते दूसरी साइड लगाते हैं तो सिक्सटीन मीटर की हाइट तक जाती है। अभी भी ये थर्टी फोर मीटर है, लेकिन ये किस हाइट तक जा रही है? सिक्सटीन मीटर तक। यहां पे सिक्सटीन मीटर तक है। तो ये पूछ रहा है गली कितनी चौड़ी होगी, ये पूछ रहा है व्हाट इज दिस। तो गली ये वाला जो डिस्टेंस है और ये वाला जो डिस्टेंस है अगर पता चल जाए तो गली की चौड़ाई पता चल जाएगी। अब देखो तीस है और चौंतीस है, तो चलो आते हैं फॉर्मूला, तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, आठ पंद्रह सत्रह, सात चौबीस पच्चीस, बीस इक्कीस उनतीस। देखते हैं इसमें किसमें सेट बैठता है। ये सोलह है, तीस है, तीस कहां होगा, पंद्रह दूनी तीस, ओके। थर्टी फोर है, सत्रह से दो का मल्टीप्लाई करेंगे, सत्रह दूनी चौंतीस आ जाएगा। यहां सोलह है तो ये वाला टेबल है वो, ये वाले टेबल में दो की मल्टीप्लाई की हुई है उसने, तो क्या हो गया सोलह तीस चौंतीस। तो ये क्या है, ये तीस है, ये चौंतीस है, तो ये क्या आएगा सोलह। तो सोलह तीस और चौंतीस, तीस और सोलह फोर्टी सिक्स <clears throat> आ गया ना फोर्टी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मोनू किसी विशेष, किसी बिंदु विशेष से उत्तर पूर्व दिशा में चलना शुरू करता है।
Question number eight, eight का आंसर क्या होगा? चलते हैं, कहता है मोनू को लेते हैं भैया, है ना, मैंने अभी इस साइड का हटा दिया क्योंकि सॉल्व करना है। मोनू किसी पॉइंट से शुरू चल करता है, दिस इज मोनू, यहां से चलता है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में चलता है। अब आपको पता होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट किधर है, east west north south. North east क्या है, ये वाली डायरेक्शन है। तो यहां से वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में चला, कितना चला, 500 मीटर। चलो अब उसके बाद क्या कह रहा है वो, यहां से जाने के बाद साउथ की ओर मुड़ गया, यहां के बाद साउथ किधर है, साउथ का पोजीशन तो दक्षिण की ओर ऐसे आएगा, साउथ की ओर आया और कितना आया, 400 मीटर। अब वो पूछता है चलने के अंत में मोनू पहुंचा अपने इनिशियल पॉइंट, यहां से मोनू अभी कहां है, ये पूछ रहा है कि किधर है। पहली बात तो मोनू इधर से मोनू के ईस्ट में है, यहां से चला था मोनू, तो अब किधर है मोनू की पोजीशन, यहां पे। ये मोनू है बच्चा, ये इधर ईस्ट है, मोनू के इधर ईस्ट, मोनू के इधर वेस्ट, इधर नॉर्थ, इधर साउथ, ऐसे ही तो हमने चलाया था। चलो अब ये कितना आ गया, सुनो, ये जीरो जीरो भूल जाओ अभी आप, जीरो जीरो भूल जाओ, कितना है पांच चार तीन, दो जीरो लगा दो। मोनू क्या है 300 मीटर है और इनिशियल पॉइंट जहां से चल रहा था उससे 300 मीटर ईस्ट में है, 300 मीटर ईस्ट, ईस्ट में चलेगा बच्चा, ईस्ट में। क्लियर आया? ये, ये याद होना जरूरी है। अब किसी ने सपोज करो कोई बच्चा चला देता, कैसे, कोई बच्चा चला देता मोनू को नॉर्थ ईस्ट में ऐसे, है ना, फिर चलाता ये तो 500 मीटर चलाता, फिर उसको चलाता ऐसे 400 मीटर, ठीक है। अब ये इनिशियल पूछता तो उसका तो क्या आता, उसका वेस्ट आता निकल के, है ना, उसका वेस्ट निकल के आता। तो जिसको ये डायरेक्शन घुमाना आता है उसको क्वेश्चन सॉल्व करना आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोगैम्बो उत्तर दिशा में 10 किलोमीटर चलता है। अच्छा मोगैम्बो भी आ गया क्या हमारी क्लास में?
Question number nine, nine का रिप्लाई कीजिए। चलते हैं। अब ये कहता है मोगैम्बो है कोई, है ना, तो जिसको डायरेक्शन का जरा भी डाउट हो बच्चा ऐसे लिख लेना, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, फिर this is north east south east south west north west, ऐसे कर लेना। मोगैम्बो चलता है टेन किलोमीटर नॉर्थ में, दिस इज, ये मोगैम्बो है, ये गया टेन किलोमीटर, टेन किलोमीटर गया नॉर्थ, क्योंकि नॉर्थ तो इधर ही है, और वहीं से वापस मुड़ जाता है। अब कह रहा है मुझे वापस जाना है, अच्छा, और वापस मुड़ के वापस कहाँ आएगा, वापस साउथ की ओर आएगा अभी, तो अभी वापस आया वो सिक्स किलोमीटर तक, है ना, यहां से सिक्स किलोमीटर तक वापस आ गया, यहां पे ही मान के चलो ये सिक्स किलोमीटर तक वापस आ गया। तो नीचे कितना बचा, नीचे बचा ये फोर किलोमीटर, क्योंकि टोटल तो कितना था बच्चा, ये टोटल एंटायर कितना है टेन किलोमीटर, यहां तक गया छह किलोमीटर तक वापस आ गया। ओके, इसके बाद जब वो यहां इस छह किलोमीटर वाले पॉइंट पे वापस आ गया, उसके बाद वो तीन किलोमीटर ईस्ट में चलता है। ईस्ट किधर जाएगा, इधर जाएगा, तो थ्री किलोमीटर वो गया ईस्ट, थ्री किलोमीटर गया ईस्ट। अब मोगैम्बो यहां आ गया। अब कहता है मोगैम्बो अपने इनिशियल पॉइंट से, इनिशियल पॉइंट कहां था मोगैम्बो का, ये कह रहे इस इनिशियल पॉइंट से ये वाली डिस्टेंस कितनी है, व्हाट इज दिस, तो ये तो तीन हो गया बच्चा, this is three, this is four, तो तीन चार पांच, क्या करना है अपने को, ये लो थ्री फोर फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, गुड्डी पूर्व दिशा में एक किलोमीटर चलती है। <clears throat> चलते हैं, इसको देखते हैं गुड्डी वाले क्वेश्चन को। कहते हैं गुड्डी पूर्व दिशा में एक किलोमीटर चलती है, है ना, दिस इज, ये गुड्डी है, ये पूर्व दिशा में एक किलोमीटर चली बच्चा, ये एक किलोमीटर चली है, टोटल डिस्टेंस वन किलोमीटर है। फिर दाहिनी ओर मुड़ गई, राइट साइड। अब हमारा राइट साइड गुड्डी का राइट साइड, हमारा लेफ्ट साइड गुड्डी का, फिर राइट साइड मुड़ के वन किलोमीटर और चली, ये लो, फिर अगेन वन किलोमीटर का डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया। फिर कहते हैं उसके बाद बाईं ओर मुड़ गई। अभी गुड्डी इस साइड चल रही थी ना, तो अब आप भी ऐसे ही हो। अब गुड्डी का लेफ्ट बोल रहा है, बाएँ साइड गई, लेफ्ट गई, कितना, two kilometre, this is two kilometre. यहां पे आ गई। अब गुड्डी का पोजीशन ये है। अब क्या कहते हैं, फिर अंत में बाईं साइड लेफ्ट साइड फिर से टर्न हो गई, यहां से लेफ्ट क्या होगा, इस साइड लेफ्ट होगा, और कितना चली, फाइव किलोमीटर तक चलती चली गई, फाइव किलोमीटर तक गई गुड्डी। फिर अब एक चीज बताओ, ये जो डिस्टेंस है ये वाला, ये जो एक किलोमीटर वाला है, यहां से अगर हम परपेंडिकुलर डालेंगे इसको, दिस इज ऑल्सो वन किलोमीटर, तो एंटायर ये फाइव किलोमीटर है, ये वन किलोमीटर है, तो ये वाला डिस्टेंस कितना होगा, दिस इज फोर किलोमीटर। चार और एक पांच, टोटल पांच हो गया हमारा। अब देखो ये कितना है बच्चा, यहां से यहां चली थी वन, और ये वाला डिस्टेंस कितना है, दिस डिस्टेंस इज टू, तो वन और टू, ठीक है। अब वो पूछ रहा है यहां से गुड्डी का पोजीशन इससे कितना है, यहां से गुड्डी का पोजीशन क्या है, ये पोजीशन पूछ रहा है, मतलब क्या डिस्टेंस है। तो ये कितना हो गया बच्चा, ये वाला दिस इज फोर, ये वन और टू कितना हो गया, दिस इज थ्री, तो ये कितना होगा three four five, where is five. बताइए क्या प्रॉब्लम है इसमें। सिंपल चलते जाना है, सिंपल जोड़ना है बच्चा, सिंपल जोड़ना है। और वो जो मैंने आपको बताया तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, आठ पंद्रह सत्रह, सात चौबीस पच्चीस, बीस इक्कीस उनतीस, उसको याद रखो, काम हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गब्बर सिंह भी आ गया है क्लास के अंदर। अच्छा एक चीज तो बताओ, क्लास को लाइक तो करो भाई, एक घंटा हो गया, मैं भूल जाता हूं, आप मत भूला करें। मुझे पता है आप भी बिजी है बच्चा, लेकिन चैनल आगे बढ़ना जरूरी है। ये चैनल आगे बढ़ेगा तब आपको और अद्भुत कंटेंट मिलेगा, ठीक है। इसमें लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करो। करो चलो एक बार, एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, फिर आगे चलते हैं। चलते हैं, चलते हैं। upsc वाले क्वेश्चन भी दिखाऊंगा मैं, डोंट वरी। upsc भी इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं पूछ रहा, अभी आपको समझ में आ जाएगा। अभी एक दो क्वेश्चन upsc के पीवाईक्यू भी आएंगे जो डायरेक्शन बेस्ड है, pythagorastheorem बेस्ड है। आपको लगेगा इतना आसान upsc ने पूछा, तो हाँ चलते हैं, इसको करो एक बार। गब्बर अपने आरंभिक स्थान से 6 मीटर पूर्व की ओर चलता है। देखो इसको, कहता है this is Gabbar, mister Gabbar, mister Gabbar है यहां पे, ये रहे, यहां से 6 मीटर ईस्ट में जाएगा, तो ईस्ट डायरेक्शन तो ये है, this is 6 metre east चला गया। यहां जाने के बाद अब वो राइट साइड मुड़ा, राइट की तरफ होगा, उधर लेफ्ट होगा इधर राइट होगा, राइट साइड मुड़ा और 9 मीटर चला, 9 मीटर चला। ये टोटल डिस्टेंस उसका कितना है, 9 मीटर। चलो उसके बाद जहां पे पहुंचा वहां से वापस से उसने लेफ्ट टर्न लिया, लेफ्ट, अब वो इधर आ गया इस पोजीशन पे, तो लेफ्ट किधर जाएगा, इस साइड, और कितने मीटर गया, 6 मीटर। यहां अगेन दिस इज 6 मीटर।
अब वो क्या पूछता है, वो कहता है वो अपने इनिशियल पॉइंट से किस डिस्टेंस पे है, यहां से उसका डिस्टेंस क्या है और यहां का, ये पूछ रहा है वो क्या है, this is what is this. तो इसको करने के लिए हमें क्या करना होगा, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा लेते हैं, ये लो इसको ऐसे कर लेते हैं। तो सिक्स मीटर ये हो गया और यहां से यहां तक भी कितना हो गया, सिक्स मीटर। तो ये टोटल कितना हो गया, ट्वेल्व मीटर हो गया। दिस इज नाइन मीटर, तो ये वाला भी कितना हो गया बच्चा, this is also nine metre. तो क्या हुआ, three multiply three nine, three multiply four twelve, तो यहां क्या आ जाएगा, five multiply three is equal to fifteen metre. तो अपने इनिशियल पॉइंट से फिफ्टीन मीटर है और ये डायरेक्शन क्या है, डायरेक्शन क्या है बच्चा बताना, ये डायरेक्शन क्या है, इस साइड में है ये, जहां से उसने शुरू किया था वहां से इस पोजीशन पे है फिफ्टीन मीटर। ठीक है, आ जाओ। अब आपको तीन चार क्वेश्चन ये आपके, this is, this question is also homework, ये आपका होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इस क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का मैं आपको आंसर बता देता हूं, आंसर आएगा सी। आपका ये आंसर आना चाहिए, ये आपका दिस इज होमवर्क। कल वाली क्लास का पीडीएफ मिल गया। थर्टीन, थर्टीन का answer again Rajkumar Rao, answer is C, इसका भी आंसर सी आएगा। ओके, फोर्टीन, फोर्टीन सर्किट है, फोर्टीन का answer is D, this is, this answer is D, this is D. Okay, Uday Shetty fifteen, question number fifteen, again इसका आंसर आएगा सी। आपको सेम इसी तरीके से कैलकुलेट करना है बच्चा, मैंने आंसर लगा दिया है सी, आप इसको सॉल्व करना। सिक्सटीन है, आ, मिस्टर पप्पू पे है ये, आंसर होगा इसका बी, इसका आंसर है बी, ये आपको खुद से होमवर्क करना है। ओके, सेवनटीन खोखा सिंह है, खोखा सिंह, अगेन खोखा सिंह वाले का आंसर आएगा ऑप्शन डी। अब हम चलते हैं, ठीक है, यस, खोखा सिंह का आंसर आएगा डी। अब हमारे सामने क्वेश्चन है, दिस इज यूपीएससी इज क्वेश्चन, ये यूपीएससी का पीवाईक्यू है, CSAT में पूछा गया क्वेश्चन। जो बच्चे बोल रहे थे ना सर जी यूपीएससी CSAT में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता, यूपीएससी पूछेगा ऐसे, लेकिन तरीका वही है बच्चा जो मैंने आपको बताया है, उसके अलावा आप इसे सॉल्व नहीं करोगे, मतलब कर लोगे लेकिन सबसे ईजीएस्ट और आपके दिमाग में सेट होने वाला मेथड यही है। तो अब आप इस क्वेश्चन को पढ़ो, ये CSAT का क्वेश्चन है हमारा, इस क्वेश्चन को पढ़ो, इसका जवाब दीजिए।
एक खेल के मैदान में दीप, कमल, नितिन, आकाश और पीयूष उत्तर की ओर मुंह करके निम्न अनुसार खड़े हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपको, कीजिए, बताओ इसका क्या होगा। हाँ, इंग्लिश में दिखाते हैं बच्चा, दिस इज इन इंग्लिश, ये वाला इंग्लिश में है, इंग्लिश वाला ये रहा। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करें बच्चा इसको। कहता है खेल के मैदान में दीप है, है ना, दीप को हम डी लिख लेते हैं, कमल को हम के लिख लेते हैं, नितिन को हम एन लिख लेते हैं, आकाश को ए लिख लेते हैं और पीयूष को लिख लेते हैं पी। सबके नाम अलग-अलग अक्षर से है तो लिखने में कोई समस्या नहीं है। कह रहे सबके सब नॉर्थ डायरेक्शन में फेस करके खड़े हैं। कहता है कमल आकाश के राइट साइड में 40 मीटर की दूरी पे है, आकाश के, दिस इज आकाश, और कमल क्या है इसके राइट साइड पे है, राइट साइड पे है, डिस्टेंस कितना है 40 मीटर। चलो दीप जो है, दीप, मिस्टर दीप कमल के साउथ में 60 मीटर पे है। दीप क्या है, कमल के साउथ में है और 60 मीटर पे है, 60 मीटर पे है मिस्टर दीप। चलो नितिन, अब आया नितिन। नितिन आकाश के पश्चिम में 50 मीटर की दूरी पे है। ये आकाश है, इस आकाश के वेस्ट में है नितिन, डिस्टेंस क्या है? 50 मीटर। चलो अपने को क्या है, जैसे जैसे बोलता जाएगा डिस्टेंस हम लिखते चले जाएंगे। पीयूष की जो पोजीशन है, पीयूष दीप के उत्तर में 90 मीटर है, दीप के उत्तर में 90 मीटर, यानी कि 60 तक तो यहां आ गए और 30 और चलो तो ओवरऑल यहां तक आए। ये पूरा डिस्टेंस है 90 मीटर। और ये पोजीशन किसकी है? पीयूष की है, ये पीयूष की पोजीशन है। तो ये पीयूष की position, Akash, Nitin, this is Kamal और ये दीप है। अब वो क्या कहना चाहता है उसकी सुनते हैं बच्चा। यदि एक लड़का नितिन के स्थान से चलना शुरू करता है, नितिन कहाँ है? ये रहा, यहां से चलना शुरू करता है वो, और नितिन के स्थान से चलकर आकाश तक आता है। आकाश तक आया तो कितना हुआ? 50 मीटर। चलो उसके पश्चात क्रमशः कमल तक जाएगा, यहां से कमल तक गया 40। फिर क्या कहता है, कमल के बाद दीप तक गया, कमल के बाद दीप तक गया तो 60 आया। और उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद पीयूष तक गया, पीयूष तक पहुंचने के लिए उसको 90 किलोमीटर और डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा। तो फाइनली उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो सबको ऐड कर दो, 240 मीटर। ये लो 240 मीटर है बच्चा। तो अगर डायरेक्शन वाला क्वेश्चन आता है तो I don't think सबसे आसान टॉपिक होता है बच्चा डायरेक्शन। याद रखना, अगर डायरेक्शन का कोई भी क्वेश्चन मिल जाए, upsc हो सकता है ना मजे मजे में आपको एक आधा क्वेश्चन स्ट्रेस फ्री करने के लिए डायरेक्शन का क्वेश्चन दे दे, तो डायरेक्शन वाला क्वेश्चन सबसे आसान क्वेश्चन है, चाहे वो कितना भी बड़ा क्यों ना हो। जैसे ये क्वेश्चन आपको देख के बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा होगा, CSAT में पूछा, लेकिन आपने जैसे ही इस इंफॉर्मेशन को डाला ये बड़ा आसानी से सॉल्व हो गया। डायरेक्शन का कोई भी क्वेश्चन होगा बच्चा, रैंकिंग का कोई भी क्वेश्चन होगा, वो आसान ही होगा, घबराना बिल्कुल भी मत। बस एक बार उसके साथ अपने आप को कलेक्ट करना, जो उस, उसने इंफॉर्मेशन दिया है उसको एक बार स्टेप बाय स्टेप उसको डालना शुरू करना इंफॉर्मेशन को, और आपका आंसर ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगा। ठीक है, चलते हैं। कोई दिक्कत? कोनो दिक्कत ना है। क्या दिक्कत होगी इसमें? आसान टॉपिक था directionreasoning आसान है। Reasoning के जो टफ लेक्चर्स है वो मैं आपको बता देता हूं। सिलोलिज्म बहुत टफ रहेगा बहुत सारे बच्चों के लिए, लेकिन सिलोलिज्म सॉल्व कराने का मेरा स्टाइल थोड़ा डिफरेंट है, मैं डिफरेंट तरीके से ही कराता हूँ। वो वेन डायग्राम वाला सिलोलिज्म मैं नहीं कराता।
थोड़ा सा जो आपके टफ टॉपिक है, ब्लड रिलेशन उतना टफ नहीं है लेकिन कुछ बच्चों को टफ लग सकता है। उसके बाद सेट थ्योरी वाले क्वेश्चन आएंगे, कुछ वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन आएंगे, बहुत सारे और क्वेश्चन हैं, कॉम्बिनेशन और परमुटेशन के कुछ रीजनिंग बेस्ड भी क्वेश्चन होते हैं, उनकी भी बात करेंगे, वो थोड़ा टफ रहेंगे तो उनको हम दो दो दिन दे लेंगे। लेकिन जो एक दिन वाला टॉपिक है इस पर ज़्यादा दिमाग खराब नहीं करना। क्वेश्चंस मैंने प्रैक्टिस के लिए दे दिए, कुछ मैंने आपको सॉल्व करा दिए, आप इसको करो। और ये किताब है बच्चा एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी और ज्योग्राफी का साल भर के करंट अफेयर के कंपाइलेशन का पार्ट वन है। कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट मैंने आपको कराई दिया है, तो ये 2014 से 2023, अ, तक के सारे कॉम्प्रिहेंशन है। ये, ये किताब आपके पास होना ज़रूरी है। इन किताबों को मंगाने का जो मेथड है आपके पास, ये आपका तरीका है। इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर देना, आपका नाम, कौन सी किताब चाहिए, कंप्लीट एड्रेस। ये थ्री हंड्रेड रुपी का है, दिस इज टू फिफ्टी रुपी, ठीक है बच्चा। और एड्रेस लिखना सीख लो, इतने बड़े बड़े हो गए, upsc एग्जाम हॉल में जाने वाले हो, आप पे एड्रेस लिखना नहीं आता। आज तीन चार बच्चों को डांट लगानी पड़ी, मतलब इतने बड़े हो गए, आपने ग्रेजुएशन कर लिया, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, upsc एग्जाम का आप ड्रीम देख रहे हो, है ना। अगर मैं किसी बोर्ड मेंबर को जानता है ना, दो चार के इंटरव्यू में पूछ लेता, मैंने कहा एक बार इनसे इनका एड्रेस बताना पूछना, मैंने कहा इनको अपना एड्रेस भी बताना नहीं आता बहुत। वैसे तो जिसको एड्रेस लिखना और बताना नहीं आता वो upsc इंटरव्यू बोर्ड तक पहुंचेगा भी नहीं, ठीक है। तो name, address, landmark, state, pin code क्या है और फ़ोन नंबर क्या है, सब कुछ एक ही मैसेज में आपको डालना है। ओके, ये, अ, पूरा शेड्यूल है। इन क्लासेस का शेड्यूल आपको अप्रैल फर्स्ट वीक में मैं आपको बता दूंगा। ये यूट्यूब चैनल है, पीडीएफ के लिए Telegram Channel है। This is for PDF, this is Instagram and this is WhatsApp. आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक और शानदार जानदार टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.